हेलो गाइज गाइज आई होप आपने पार्थ बन देखा होगा लिनियर प्रोग्रामिंग का उसमें हमने यह वाला कॉच्छन किया था इस यह स्टेटमेंट गिवन थी इससे हमने एक्वेशन बनाई थी राइट आज एक और कॉच्छन उठाएंगे और उसकी एक्वेशन ब करेंगे और आपका यह लिनियर प्रोग्रामिंग फॉर्मुलेशन और ग्राफिक मेथड फिनेश हो जाएगा उसकी बाद फिर सिंप्लेक्स स्टाट करेंगे तो पहले आप यह सीखलो की स्टेटमेंट की एक्वेशन कैसे बनाई जाती है तो आपके लिए इसी हो जाएगा तो guys यह question है example number 3 एक पर ही read कर लेते हैं फिर करते हैं solve the manager of an oil refinery must decided on the optimal mix of two possible blending process of which the inputs and output per production run are as follows यह table दिया हुआ है यह आपको process input output crude a crude b gasoline x gasoline y the maximum availability crude a and b are 250 units and 200 units respectively मतलब the maximum availability के रहा है जो maximum availability है crude oil की a की है 250 250 और बी की है 200 units 200 units respectively लिखा वागे the market requirement shows that at least 150 units of gasoline x and 130 units of gasoline y must be produced मतलब की प्रोडक्शन होने ही होने चाहिए इतनी 150 units gasoline x की और 130 units of gasoline y की प्रोडक्शन होने ही होने चाहिए इतनी 150 units of gasoline x and second are rupees 40 and rupees 50 respectively formulate the problem for maximizing the profit तो गाइस ध्यान से देखो इसकी जो equation है statement की कैसे बनेगी अभी फिलाल उपर वाले कुछ काम का निया हमारा बस उपर इस टेबल की बारे में ही बताया हुए कि दो possible blending processes है जिसमें की input and output है तो इस पर आते हैं जो में अपना है जिस देखो अब मैंने पिछली पार्थ में मैंने आपको तीन चीज़े बताई थी equation की एक तो हमारा objective function होता है उसकी बाद constraints होते हैं sign होते हैं और फिर थर्ड वेराज x1 and comma x2 is greater than 0 greater than equals to 0 तो इसमें objective function identify करो students last line अगर आप देखोगे कहरे दो profits per production मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि अगर maximization का question होगा तो या तो वो profit की बात या तो direct maximize ही लिख देगा जैसे कि इस question में जो हमने part 1 में किया maximize लिख दिया था शनी maximize the total number of people इसी से पता चलिया था कि maximize maximization का question है बट इसमें वो profit की बात कर रहा है profit मतलब again maximize का question है profit sales revenue maximization case सारे loss cost यह सारे अपने minimization किया तो profit की बात कर रहा है तो यहां पे लिखो objective function आपका बनेगा maximize maximize z is equal to equation कौन से आएगी क्योंकि guys statement में देखो जो यह लाइन बोल रहा है the profits production run from process one and second उसके आगे जो वो figures दिखा रहा है वो है 40 and 50 अब्विसली बात अब्जेक्टिव function में यहीं चीज जाएगी आपकी 40 x1 plus 50 x2 अबस यह हो गया आपका objective function या फिर हम इसको बोलते हैं profit function अब्जेक्टिव function आपको यहीं से पता चलेगा जहां पर प्रॉफिट की बात करेगा या फिर revenue या फिर sales से direct maximize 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 लिख देगा हो अगर minimization का होगा मतलब जैसे कि मैंने maximize लिखा क्यों क्योंकि आप पर प्रॉफिट की बात कर रहा है अगर minimization का question होगा तो कोस्ट की बात करेगा या loss की बात करेगा ऐसी ऐसी वर्डिंग यूज करेगा वो तो फिर वो minimization का question होगा तो यहां पर जो भी लिखा होएगा उससे related जो भी आपकी figures होगी जैसे 40 50 से relate कर रही थी इसी लाइन में है ठीक है अधा प्रोफिट्स पर प्रोडक्शन रन फ्रों प्रोसेस वन और रूपीस 40 और 50 तो मतलब आपके यह यह जो है यह objective function की figures है ठीक है उसकी बाद क्या होता है हमारा subject 2 अब subject 2 में जो constraints है जो equation हो कैसे बनेगी यहां पर देखो table में क्योंकि maximize जब हमने में यह equation लिखे अपने objective function की 40 के आगे x1 लगाया 40 देखो the profits per production runs from process 1 and and to our rupees 40 and 50 respectively respectively का मतलब process 1 को process 1 मतलब 40 और process 2 मतलब 50 और 40 के आगे x1 लगाया 40 process 1 है मतलब process 1 हम एक तरह से x1 ले रहे हैं और process 2 process 250 तो 50 के आगे x2 लगाया तो मतलब process 2 एक तरह से हम इसको donate कर रहे हैं हम x2 से तो अब देखो 6 x1 प्लस ऐसे चलोगे प्लस 5 x2 क्यों 6 के आगे x1 क्यों लिया हमने x1 6 के आगे क्यों क्योंकि x1 हम x process 1 को हम x1 से denote कर रहे हैं और process 2 में 5 है तो 5 के आगे x2 लगा दिया अब नीचे देखो the maximum availability the maximum availability crude a and b are 250 units and 200 units respectively मतलब a के 250 units है और b के 200 units है crude a crude a हमने ऐसे लिख दिया x6 x1 प्लस 5 x2 अब क्योंकि आप मैक्सिमम में पार्थ वन में मैंने क्या बताया था maximum के लिए आप यह वाला साइन यूज करोगे और रेट लिस्ट के लिए हमने से उल्टा साइन यूज किया था इस साइड वाला तो इसलिए यह वाला साइन आएगा क्योंकि मैक्सिमम की बात कर रहा है कितना आएगा यहां पर क्रिवड एका लिखा आपने यह क्रिवड एकी फिगर्स लिखिए तो क्रिवड एमें 250 और ऐसे ही आगे क्रिवड बी में 3x1 फ्लस 6x2 सेम मैक्सिमम अवेलिबिलिटी क्रिवड एक ही लिख चुके हैं हम क्रिवड बी की 200 यूनिट्स है तो मैक्सिमम की बात कर रहा है कि मैक्सिमम 200 यूनिट्स हो सकते हैं इससे जादा नहीं तो अगें साइन इस साइड आएगा राइट आगे देखो गैसुलीन की बारी आती है गैसुलीन में यह यह लिखो 6x1 फ्लस 5x2 तो इसमें साइन आगे स्टेट्मेंट पड़ो दे मार्केट रिक्वार्मेंट शोस दाट अट लीस्ट वन फिफ्टी यूनिट्स ऑफ गैसुलीन एक्स यह रहा हमारा गैसुलीन इन एक्स यह रहा है इसकी बात कर रहा है कितने युनिट्स यूनिट्स 150 उनिट्स और ऐट लीस्ट कहारा है एट लीस्ट कम से कम 1.500 ऐस से जाधा भी हो सकते हैं तो हम एट लीस्ट में यह वला साइन यूश करते हैं 150 आगे गैसुलीन वाई की एक्वेशन बनाओ 9x1 प्लस 5x2 अगेन अट लिस्ट 150 उनिट्स ऑफ गैसुलीन एक्स एंड 130 उनिट्स ऑफ गैसुलीन वाई इतलीस्ट यूस कर रहा है अगेन गैसुलीन वाई के लिए भी तो साइन जाएगा आपका इस साइड 130 उनिट्स गैसुलीन वाई के हाँ है अब हमारी स्टेट्मेंट में सद्लिट्नी वी यह फिगर允त ही यह सारी यूस हो चुकी है एक्वेशन में यह भी यह भी यह भी सारी यूसों गी एक्वेशन बनगी बस यह आपके जो दो थे यह थे आपके crude material constraints और यह दोनों थे आपके demand constraints क्योंकि यह जो हमने दो लिखी है यहां से बनाके लिखिया तो यह क्रूड material constraints constraints मतलब इसाइन इनको constraints बोलते हैं और यह यह दो हो गए demand constraints क्योंकि यह बात कर रहे है दो market requirement shows that at least ठीक है यह एक रिक्वारमेट की बात कर रहे हैं तो यह demand constraints होंगे आपके अब कॉम वालों आपको आ सकती है एक्वेशन अकैली question बनानी पांच नंबर में जो आतै हैं आका question उसमें सकता यह प्लास से तो पूरा ही आएगा पर फाइफ मांक्स में भी आपसे पूछ सकते हैं स्टेटमेंट देखे एक्वेशन पूछ लेंगे फिर आगे लास्ट आपको पता ही है वेर एज इक्स1, X2 tô ब्रें दो इक्वेश टू यह अपनी होती है amplitude situation बस मेंगे आपकी एक्वेशन तो देखा आपने कैसे एक्वेशन नंधी बनाएं पहले में इस चैटमेंट में से objective function लिखना होता है पहले तो मैंने यह देखा की maximization का या minimization कर प्रोफिट की बात कर रहा है मतलब maximization profit के सामने उसे लाइन में या फिर उस set related जो मेरको figures मिली उसी में मैंने 40x1 प्लस 50 X2 लिख दिया अब 40 प्रोसेस 1 है और 40 के आगे मैंने X1 लिखा तो प्रोसेस 1 X1 रिप्रिजेंट करेगा और प्रोसेस 2 50 रिस्पेक्टिवली तो मतलब X2 हो गया अपना प्रोसेस 2 तो सेम मैंने आगे जो मैंने एक्वेशन बनाई तो मैं ऐसे उठाऊंगी ऐसे निए उठाऊंगी क्योंकि देखो यहां पर स्टेटमेंट पड़ो मैक्सिमम अवेलेबिलिटी क्रिवड ए 250 क्रिवड एकी मैक्सिमम अवेलेबिलिटी बतारे 200 यूनिट्स है तो ऐसे है मेरा ऐसे ऐसे है तो इसलिए 6 X1 प 250 तो आधाय है हमारी है एक्वेशन बन जाए अब लगा गवेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करांगा है क्योंकि यह अगे वाली बढ़ी है थोड़ी और यह यह पता हो क्या बताए उस वीडियो उस्यावत्क्रार न हो तो यह नेव्ट वीडियो में घर थीक है 1 2 3 टिन चार और पांच पांच इक्वेशन और कराओंगे माप को तब यह समझागी और फिर एक अपप फुल फ्लेज कोशन कर लेंगे जिसमें की माप को पूरा सारा ग्राफ पना के दिखाओंगी ठीक है और फिर अपना चेप्टर खतम हो जाएगा फिर सिंप्लेक्स फिर उसके बाद assignment कराऊंगे मापको ट्रांस्पोर्टेशन की वीडियो में ने अल्रेड़ी डाली हुए काफी सारी वीडियो डाली हुए जिसने ट्रांस्पोर्टेशन नहीं देखा देख लेना जाके काईज मिलते नेक्स्ट वीडियो में बाइबाइब